नमस्कार दोस्तो अगर आप लोग मेगा ग्रैंड लीग के लिए एक बहतरीन टीम बनाना चाते हो ना तो ये जो मैच खेले जाने वाला है पंजाब केंग्स और गुजराट टाइटन्स के बीच में ये मैच आप लोगों के लिए एक परफेक्ट मैच है दोस्तो ये मैच IPL का माच नमबर 37 है और ये मैच खेले जाएगा महराजा यादविंदर सिंग इंटरनाशनल स्टेडियम मुलानपूर मोहाली पे बगी दोस्तो इस माच के लिए कौन-कौन से प्लेयर आप लोगों के लिए इंपोर्टन्ट है कौन से प्लेयर आप लोगों के लिए पंट प्लेयर लॉसमेकर्स और गेम चेंजर्स बनेंगे सबसे पहले उससे देखेंगे उसके बाद इन प्लेयर्स के कॉंबिनेशन को लेकर मैंने आप लोगों के लिए तीन मेगा ग्रांड लीग की टीम्स बनाई है तो उन तीनों टीम्स को भी आप लोग देख कर जाईएगा कैप्टन वाइस कैप्टन के कंटेंडर कौन रहेंगे वो भी आप लोगों को बता दूँगा तो काफी इंपोर्टेंट वीडियो है दोस्तों मिस्स बिल्कुल से भी मत कीजिए पंट प्लेयर्स की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों ये वो प्लेयर्स है ये कुछ प्लेयर्स आप लोगों को दिख रहे होंगे ये वो प्लेयर्स है जो कि आप लोगों को मेगा ग्रैंड लीग विन कराते हैं हमेशा से क्यों बालू मैं क्यूंकि ये वो प्लेयर है जिन दोस्तों ताबड तोड़ खेलता है आप सभी लोगों को पता होगा जिनने नहीं पता है तो बता दू एक बोहुती तगड़ा प्लेयर्स है दोस्तों पूरे लीक पे इसने धूम मचाया था बागी दोस्तों अगर आप लोग देखोगे प्रब सिम्रन सिंग को भी काफी लोग मतलब लोग लेना पसंद नहीं कर रहे है बड़ ये भी तो इंपोर्डेंट पोजीशन पे खेलने आता है दोस्तों फर्स डाउन पोजीशन एक बहुत ही इंपोर्डेंट पोजीशन रहता है क्लियर उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहां पर गुजराट टाइटन्स के टीम पे अभिनाव मनोहर दिखते हैं बागी लास्ट मैच पे आप लोगों ने देखा था यहां पर हरपीत सिंग खेलेते ठीक है तो इन प्लेयर्स को कोई नहीं ले रहा है बड़ यहां लीग की रिस्की टीम मनाने की पूरी अपनी तरफ से 100% कोशिश की है तो टीम को आप सभी लोग देख कर जाएगे बागी राहूल तेवतिया और शारूफ खान राहूल तेवतिया को भी दोस्तों अगर मौका मिलता है अगर आप लोगों ने देखा होगा गुजराट होगे यहाँ पर नूर अहमद और स्पैंसर जॉन्सन यह दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आज के इस मैच के मतलब सूपर इंपॉर्टेंट प्लियर्स है दोस्तों यह लोग मतलब यहाँ पर प्रप्सिम्service Esse इं इंपॉर्डेंट नुसूम ऐमद ल बहुत important players दोस्तों आप लोगों को यहां पर इस combinations पर दिख रहे होंगे जिनके बीना mega grand league आप मान के चलो impossible है किन players को किन बड़े players को drop करके combinations पर डालना है मैंने team पर create कर रखा है तीन team मनाया है अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो उन team को पक्का से आप लोग देखेगा बागी बात करूं दोस्तों यहां पर loss makers की तो ज़्यादा loss makers है नहीं वैसे शुबमंगिल और साही सुदर्शन है दोनों के चलने के भी chances है दोनों के दोनों में से एक के भी flop होने के chances रह सकते हैं सैम करन इंपोर्डेंट रहेगा बैटिंग बालिंग दोनों point of view से रशित खांभी दोस्तों अच्छा player है बैटिंग बालिंग दोनों कर लेता है यहां से कगी सोर अबाड़ा एक flop हो सकता है जिसके साथ आप risk ले सकते हो मैं यह नहीं कह रहा है कि drop कर दो कुछ टीम पे जैसे यहां से आप लोग एक कगी सोर अबाड़ा हो गया जिसके साथ risk ले सकते हैं बागी शुबमंगिल और साई सुदर्शन में से भी एक player के साथ risk ले सकते हैं मतलब यहां से दो player at a time हम लोग drop कर सकते हैं और यह वो players हैं जिनके selection percentage 70% से उपर है मतलब दो player तो यहां से निकालने ही पड़ेंगे और पंट players में से चार players को हम लोगों को team पर लाना ही पड़ेगा कैसे मैं आपने team पर लाया हूँ आप सभी लोग अभी team देखोगे तो clarity बन जाएगी बागी game changers, game changers पर बहुत players मिलेंगे और यह सबसे important section है आज का मुझे जो लग रहा है ठीके ना यहां पर देखो के रिदमन शाह और जितेश शर्मा यह काफी important player है दोस्तों मतलब आप मान के चलो 90% probability है इन दोनों में से एक player की चलने की 90% probability बागी batting वाले section पर डेविड मिलर last match में flop रहे थे पर ध्यान रखेगा यह भी एक important player बन सकते हैं इन्हें हमें अपने team पर pick करना चाहिए बागी शशांग सिंग और अशुतो शर्मा यहां से भी आप लोगों को शशांग सिंग important लग सकते हैं मतब इन दोनों ने तो वैसे हर match में perform किया है PBKS के लिए बागी लियाम लिविंस्टन as a punt pick try किया जा सकता है इस बात को ध्यान रखेगा बागी बॉलिंग वाले section पर हर्शल पटेल है तो यहां से मतलब आप लोग चार पंट प्लेयर लेकर आईएगा चार या तीन नहीं सौरी तीन आप लोग पंट प्लेयर लेकर आईएगा आप लोग तीन ही यहां पर high selection percentage प्लेयर लेकर आईएगा और पांच प्लेयर आप लोग इस section से रख सकते हो clear यहां से आप लोग प देखो मैंने प्रप्सिम्रन सिंग को as a punt player रखा हुआ है मैंने राइली रूजूव को as a punt player रखा हुआ है मैंने गेम चेंजर पे डेविड मिलर को रखा हुआ है मैंने यहाँ पर गेम चेंजर पे लियाम लिविंस्टेन को रखा है मैंने punt player से राहूल तिवत्या को लिया है म मैंने पंट प्लेयर से Spencer Johnson को ले रखा है देख रहे हो कितना रिस्क ली है मैंने एक रिस्क है दूसरा रिस्क है तीसरा रिस्क है चौता रिस्क है पाँच वा रिस्क है पाँच रिस्क लेकर मैं चलना हूँ मैंने साइ सुधर्शन को दोस्तों ड्रॉप किया है क्योंकि देखो रिस्ट नहीं लोगे तो कुछ नहीं होने वाला है मैंने डेविड मिलर को इन किया है उसके बदले क्लियर यह मेरा हाई सेलेक्शन पोसंटेज प्लेयर है शुब मन गिल यहां से रशित कान और सैम करन मेरे हाई सेलेक्शन पोसंटेज प्लेयर है और यहां से कगी सो रबाड़ा मेरे लिए हाई सेलेक्शन पोसंटेज प्लेयर है बागी मैंने लो सेलेक्शन पोसंटेज प्ले टेली ग्रॉप को जौइन नहीं किया है, जहां पर कि आप लोगों को ऐसी और भी कॉंबिनेशन में शेर करूँगा, तो सबी लोगों से रिक्वेस्ट है, नीचे डिस्क्रिप्षन और कमेंट सेक्षन से टेली ग्रॉप को पक्का से जौइन कर लीजिगा, थर important बात दोस्तो अब आता है कि टीम लगानी कहां पर है आप लोगों ने दोस्तो आप लोगों ने my 11 circle आप पर इन teams को लगाना है जो तीन teams दे रहा हो न यह तीनों team my 11 circle आप पर लगाना है क्यों बात समझों competition कम है दोस्तों ठीक है न बाकी आप पर जहां आप लोग 54 से लेकर मतलब सॉरी एक करोड प्लस स्पोर्ट पे खेलते हो न यहां पर आप लोग 25 लाग के स्पोर्ट पे खेलते हो 25 लाग के स्पोर्ट पे जीतना पॉसिबल है बाकी आप पर मतलब next to impossible हो गया है competition इतना ज्यादा हो गया प्राइस बनी सेम है दोस्तों डेड़ करोड और महिंद्रा थार आप लोगों को यहां पर मिलती है अगर आप लोग फर्स रैंक पर आते हो प्लस मेरे लिंक के थ्रू आप को डिपॉस आप को डाउनलोड करते हो तो हजार रुपे के डिपॉसिट पे बारसो रुपे मिलते हैं 20% एक्स्टा मिलते हैं इस यहां पर मेरे पास दोस्तो प्रप्सिम्रंण सिंग के साथ जितेश शर्मा है ठीक है अब प्रप्सिम्रंण सिंग मेरा लो सेलेक्शन परसेंटेज प्लेयर हो गया राइली रुजू मेरा लो सेलेक्शन परसेंटेज प्लेयर हो गया यहां पर मेरे पास डेविड मिलर नही बागी यहाँ पर नूर आहमद और स्पेंसर जॉंसन है बागी यहाँ पर कगीस और अबाड़ा नहीं है मेरे पास और शिदीप सिंग है इस बात को ध्यान रखेगा यह भी सूपर रिस्की टीम है दोस्तों इस पे भी काफी रिस्की प्लेयर्स है जैसे बात करू नूर पड़ेगा सीवी सी किसे रखना है वो भी अभी बताऊंगा उससे पहले टीम नंबर थर्ड देख लीजे आप लोग यहाँ पर रिदमन शाह है यहाँ पर जितेश शर्मा है यहाँ पर आईली रूजुव है यहाँ पर साय सुदर्शन के साथ डेविड मिलर है शुमन गिल को भी ड्रॉप किया एक टीम पर क्लियर दो टीम पर हम लोगों ने लिया था एक टीम पर मैंने इसे भी ड्रॉप किया बाकि सैं करन लियाम लिविंग्स्टेन और रशित खान है बाकि कगी सो रबाड़ा है नूर अहमद है अब स्पेंसर जॉनसन के बदले यहाँ पर मोहि चर्मा भी विकेट लेता हुआ दिखें बागे सी वी सी के कंटेंडर अगर आप लोग उससे पूछते हो तो मेरे इसाब से सी वी सी में से ध्यान रखेगा आज के इस मैच पे आप लोगों को एक कंटेंडर बॉलिंग वाले सेक्शन से दिखेगा जिस पर कि आप लोगों क कैटन आप लोगों को यहां से मिल जाएगा ठीक है न यहां से साई सुदर्शन हो गया शुबमंगिल हो गया ठीक है ऑप्छन बता देता हूं आप लोगों के लिए रशित खान इंपोर्टेंट रह सकता है और सैम करन रह सकता है यह इंपोर्टेंट पिक्स रहेंगे आप लिए दूसरे cvc के लिए मतलब अगर आप लोग captain as a captain selection percentage उस player का हाई है ठीक है इस बात को ध्यान रखेगा तो VC एकदम लोग वाला लीजिएगा 5% से भी कम हो जो clear अगर captain 5% से कम वाला रखा है तो VC आप लोग 10% तक जा सकते हो इस golden rule को भी आप सभी लोग पक्का से ध्यान रखेगा cvc बनाते वागते बागी my 11 circle आप को आप सभी लोग डाउनलोड कर लीजेगा ये सारी टीम आप लोगों ने my 11 circle आप पर लगानी है क्योंकि वहाँ पर कम competition है पक्का से डाउनलोड कर लीजेगा नीचे description और comment section पर ही link है बाकी all the very best और telegram group को join करना न भूलेगा धनेवाद दोस्तों